हेलो गाईज तो कैसे हैं आप लो वेलकम बेक टू क्रेजी तेट इस कॉंसेप्ट रिविजिन एनिटाइम एनिवेर फ़र जैसा कि हम जानते हैं कि जैए मेंज जो की 27 एप्रिल से होने वाला था वो कोविट के इंक्रीज होने के करण पोस्पोन हो गया है साथ ही बोर्ट भी पोस्पोन हो गए हैं तो काफी बच्चे इस कन्फूजन में हैं कि हम बोर्ट का पड़े या जैए मेंज का पड़े तो मैं जितना जानता हूं कि बोर्ट अभी में में होने वाले थे तो आप लोगों का मोस्टली तैयार ही हो चुके होगी थोड़ा बहुत रिवीजन बचा होगा है थोड़ा बहुत कोर्स बचा होगा तो वह आप लोग लास्ट के 20-25 डेस में भी कर सकते हैं तो अभी आपको में फोकस जेए मेंज पर करना चाहिए क्योंकि जेए में भी उत्ती ही इंपर्टेंज रखता है जित्ती 12 की परसेंटेज रखती है और आजकल तो शायदा ही रखता है ठीक है तो अब उस बारे में बात करते हैं कि कुछ बच्चे अभी यह सोच रहें कि अब जेए में तो पोस्पोन हो गया है लास्ट यर की तर एक दिन भी अगर आप नहीं पढ़ेंगे तो आप तीन से चार अजार बच्चों से पीछे हो जाएं क्योंकि बाकी सब तो पढ़ रहे हैं तो आपको भी पढ़ना है तो अब हम यह बताना चाहेंगे कि कुछ बच्चे ऐसा सोच रहे होंगे कि अभी हम टेस्ट दे या फि से डिवीजन करें तो उनके लिए मैं बता चाहूंगा कि लास्ट टाइम पे डिवीजन ही सबसे बेस्ट होता है लेकिन अभी जब हमारा टाइम इंक्रीज हो गया है तो सिर्फ रिवीजन से काम नीचल लेगा अभी हमको सबसे पहले तो एक चेक्लिस बनानी चाहिए तीनो आपको अच्छा लगे और आपको ऐसी और वीडियो देखनी हो हम कॉंसेट वाइस भी वीडियो जालते हैं अलग-अलग कॉंसेट को समझाने की तो जरूर सब्सक्राइब कर दिये जए गया और बैल आइकन जरूर तबा दीजिएगा ठीक है तो अब सबसे पहले मैं आपक यह चैप्टर जो रख हैं यह सबसे easy chapters है बनलब जल्दी पढ़ सकते हैं आप जल्दी इनको तयार कर सकते हैं और इनका जो weightage है वो काफी अच्छा है एक है question तो हर paper में आता ही है तो जब हमको free के 6 question मिल रहे तो हम क्यों छोड़े इसलिए मैं कहना चाओंगा कि सबसे पहल इनके questions आप जल्दी जल्दी कर सकते हो तो इन chapters को तो हमें करना ही चाहिए सबसे पहले करना चाहिए लेकिन क्या करते हैं हम इनको last के लिए छोड़ देते हैं और वो last time कभी आता है नि क्योंकि course कभी पूरा नहीं होता चले ठीक है वो सब छोड़िए तो सबसे पहले आप इनकी checklist बनाईए अब इनके साब से आप टिक करते जाए जैसे मालेज़े आपका sets हो गया तो आप इसको टिक कर दीजिए कि ये chapter मेरा हो गया ये मेरा हो गया ऐसे आपकी list बन जाएगी पूरे chapters में से कितने chapter हो गये और जो जो नहीं होंगे उनके आगे आप revision में date लिख सकते हैं जैसे मैं लिखता हूँ कि मैं third में को करूँगा इसका revision ठीक है और उस दिन आपको revision करना है तो करना ही है मतलब वो delay नहीं होना चलिए अब ऐसे करके आप पूरी checklist बना देंगे उसको आप अपने सामाल के रखिए जैसे कुछ बच्चे तो क्या करते हैं वो दिवार पे लगाते थे ताकि उनको दिखता रहे और वो उस चीज़ से motivated feel करते है ठीक है तो ये तो हो गई match ऐसे ही से हम आप physics में बनाएए जो जो easy chapters होते हैं उनको पहले पहले करिए और उनके रिवीजन जल्दी हो जाता है कि क्योंकि कुछ chapters होते हैं जैसे काइनमेटिक्स हो गया वार केनर्ची पावर हो गया यह स्टार्टिंग के chapter होते हैं कि हमने बहुत अच्छे से करे होते हैं बहुत time लेके starting में करे होते हैं तो इनका रिवीजन भी बहुत जल्दी हो जाता है और यह अपन को सबसे अपने सबसे बेस्ट टॉपिक्स रखेंगे कि इनका कोई भी कोशन अपन कर ही देते हैं तो इनको सबसे पहले रिवीजन पर रखिए ताकि आप लोगों कोर्स जल्दी जल्दी कवर होता है ऐसे ही सेम केमिस्ट्री में मोल कॉंसेप्ट हो गया या और्गेनिक में देखा जाए तो जियोसी हो गई अरोमेटिक अपॉंट्स हो गया हाइट्रो कार्टोंस हो गया ये चैप्ट्रोंस टाइम लेके पढ़ाए जाते है और बहुत अच्छा अपना इन पर पकड़ बैढ़ जाती है तब ही अपन को आगे के टोपिक समझ आते है तो इसलिए इनको सबसे पहले करिएगा और चेक्लेस बन आएंगे तो आपको समझ जाएगा कि आपको कितना कोर्स हो गया है और उससे आपको एक आईडिया भी मिलेगा कि आपको कितने पढ़ने की जुरत है और एक मोल्टिविशन में मिलेगा कि मेरा इतना कोर्स हो ही चुका है मनदब इतना तो मैं कर ही लूँगा इत्ते परसेंट मार्क सो मेरे आ ही जाएंगे ठीक है अब उसके बाद हम नीचे आते हैं कि हमें वीक प्लैन करना है जैसे हम मैं यह सज्जेस करूँगा कि आप लोगों को फर्स्ट वीक में पहले थोड़ा सा रिविजन करें ना चीए ठीक है उसके बाद सेकेंड वीक से जो आपको टॉपिक सबसे बैस लगते हैं उन सबका पहले रिविजन करेंजे फर्स्ट वीक में तीनों सब्जेक्ट मि ठीक है अब सेकेंड वीक से आपकी प्लैनिंग क्या रहनी चीए कि आपने जो चेक्लिस बनाएती उसमें माल लेजाए आपका जो कोर्स है वो लेजन 50% है तो पेपर आपको दो हर वीक में करने जरूरी है साथ दिन होते हैं एक वीक में ठीक है दो दिन आप पेपर के रखि तो लेकिन दो दिन कम से कम एक वीक में रखने है पेपर देने के अब पेपर में क्या करेंगे जब आप पेपर देंगे तो तीन घंटे का पेपर होता है ठीक है वो तीन घंटे का पेपर दोगे उसके बाद आप काफी exhausted feel करोगे तो चलिए थोड़ा rest कर लो एक घंटा ठीक बार-बार वो questions repeat होते है jadi means Under mostly questions repeated रिपिट होते में तो उन question को आप जो आपके गलत हो रहे हैं उनको देखोगे तो अगली बार वो गलत नहीं हो ज़रो एक और बार मानलो गलत हो गए तो तीसरी बार तो गलत नहीं हो गे तीसरी बार तक तो आपको answer ह Yani हो चुका होगा सबस्क्राइए घंळ गया लोगों को कर ना ही कड़ मत उस दिन तो पयपर कर ना ही डिया और कोई बी काम सिंसों ही पालई हो ये पेपर करना ज़रूरी है पेपर के बाद पेपर का एन लिसिस जरादा बहुं नहीं कोई बात नहीं सबसे ज्यदा इंप्वाटब का एन लिसषि ही होता है क्योंकि जब तब तक आप analysis नहीं करोगे, तब तक आपको आपकी गलतिया पताने चलेगी, गलतिया पताने चलेगी तो आप सुधार होगे क्या, और फिर number कैसे बढ़ोगे, मैं आपको पकी strategy बता रहा हूँ, ये strategy आप follow करेंगे न, आपको एक महीने के अंदर, एक महीने के अंदर आपको कम से कम 30-40 marks का increase दिख जाएगा, अगर आपका 50-60% course हो चुका है तो, उससे कम है तो और ज़्याद आपको effective लगेगा, क्योंकि उससे जो आपको आते हैं, वो तो आपके और अच्छे होंगी ही, उनकी speed बढ़ेगी, उनकी accuracy बढ़ेगी, लेकिन जो chapter नहीं आते न, उनके भ 4 papers a week कर दिया, above 70% है तो मतलब आप लोग को ज़्यादा course करने की जौरत नहीं है, तो आप लोग 6 papers a week आराम से कर सकते हैं, जितने ज़्यादा paper करेंगे, उत्ती ज़्यादा आपकी speed increase होगी, उत्ती ज़्यादा efficiency increase होगी, और analysis में भी कम टाइम लगा, क्योंकि इतना course हो गंटा पढ़ रहे हैं, फिर हम 2 गंटे waste कर रहे हैं, time phone चला रहे हैं, Instagram scroll कर रहे हैं, या कुछ भी waste कर रहे हैं, ठीक है, तो हमने ये time table बनाया है, आप अपने हिसाब से दूसरा time table बना सकते हैं, इससे related या इसको देखकर अपना खुद का बना सकते हैं, क्योंकि हर किसी के पढ़ने की strategy अलग होती है, लेकिन time table बनाना जरूरी है, और उसको follow करना और भी जरूरी है, तो मेरे हिसाब से तो सुबह 6 बजे होती है, ठीक है, सुनने में अजीव सा लगता है, और काफी लोगों को आदत नहीं होती, सुबह जल्दी उठने की, लेकिन जल्दी उठने स आप लोगों का mind fresh रहता है, और दूसरा की जब paper में number कम आते हैं, marks कम आते हैं, तो frustration कम होता है, जो नींद होती है, वो proper होती है, उससे अपना mind अच्छी उसमें रहता है, mental health अच्छी रहती है, तो आप लोगों को उससे cope up करने में दिक्कत नहीं होती है, ठीक है, अब आप उठ गए, थोड़ा pressure करिए, fresh हो जाईए, और कुछ walk कर लीजिए, गाने सुन लीजिए, exercise करिए, थोड़ा fresh नप हो जाईए, ठीक है, उसके बाद अपना day जो है, वो organic और inorganic chemistry से start कर दीए, क्योंकि chemistry जो है, वो सुबह सुबह पढ़ने से याद रहती है, ऐसा सच में होता है, यह कोई, मलब, माननेता नहीं है, यह सच में होता है, organic chemistry का, जो notes होता है, आपके coaching के notes होंगे, यह आपके self notes होंगे, और self notes बनाना बहुत जरूरी होता है, तो वो जरूर बनाना short notes होता है, ठीक है, इनको एक गंटा सुबह पढ़िए, इसके notes पढ़िए, ढंक से पढ़ और सुबह सुबह पढ़ेंगे तो आपको easily याद रहेंगे, क्योंकि mind में इतनी ज़्यादा चीजे नहीं चल रहे होती है, ठीक है, अब यह हो गया आपका एक गंटा, तो उसके बाद आपको पिछले दिन आपने जो पढ़ा, वो revise कीजिए, देखो starting में time लगेगा, starting में 30 to 40 minutes लग सकते हैं, 45 minutes एक गंटा भी लग सकते हैं, लेकिन जैसे जैसे आप previous day का रोज revision करते रहेंगे, तो वो time कम होते होते हैं, 15-20 minutes तक आजाएगा, तो इतनी देर में आप अगर पिछले दिन का revise कर रहे हैं, तो मलब आपकी efficiency double हो रही है, ठीक है, अब इसके बाद आपक set करके, कैसे set करना है, देखो, exam में आपको match के 30 questions में 25 questions करने हैं, तो उसके लिए time किता होता है, देखो, मैंने जब ये image का वेपर दिया था, तो मैं match को 80 minutes रखता था, 80 to 85 minutes देता था, और बाकी subjects हो बाकी कट हैं सकता था, आपके उपर है किता time देते हो, लेकिन at least 2 to 2.5 minutes ए आपको कहना चाहूँगा कि अगर आप 30 questions का target रख रहे हो, तो उनको 60 minutes में करने का try करो, आप 2 minutes में करने का try करोंगे, तब जाके वो 2.5 minutes में exam में होंगे, क्योंकि exam में pressure रहता है, ठीक है, तो आपने 60 minutes का एक alarm लगा दिया, उसमें आपको 30 questions करने है, ठीक है, अब 30 में से आ आपको वो अपने अंदर improvement मिलेगा, कि आप, आपकी speed increase हो रही है, accuracy तो साथ में रख नहीं है, अपनको, accuracy maintain करना तो बहुत जरूरी है, क्योंकि accuracy और speed डोनों का mixture वो ही mains में rank ला सकता है, ठीक है, चलिए, अब maths हो गई, अब इसके बाद हम करेंगे physical chemistry, क्योंकि physical chemistry में calculations होती ह और maths में अपने काफी calculation करी भी होती, तो अपना mind उस तरीके से work कर रहा होगा, इसी लिए physical chemistry math के बाद करना beneficial रहेगा, ठीक है, आपने chemistry कर ली, physical chemistry इसको भी आप 45 minutes to 1 hour time set करके करिए, और beneficial रहेगा, उसके बाद आप एक break ले लिजिए, क्योंकि ये सब आपने पढ़ लिया है सुबह है, तो break ले लिजिए, lunch कर लीजिए, टीवी देख लीजिए, अपने parents से बात करिए, अच्छा feel होएगा आपको भी और उनको भी, ठीक है, अब उसके बाद आप organic chemistry के questions रेक्टिस करें, organic chemistry जो होती है, उसके questions काफी जल्दी हो जाते हैं, ठीक है, तो उसमें आपको speed कर नीचे की, जैसे 30 questions आपको करने है, तो 45 minutes का target रखिए, अब 30 नहीं तो 20 तो होंगे, पहले दिन 20 होंगे, फिर बढ़ेंगे, जैसे है math में अपने कराता है, वैसे ही, ठीक है, organic chemistry कर ली, तो आपका mind थोड़ा सा working में आ गया, मतलब कि थोड़ा सा उसको warm up मिल गया, उसके बाद आप maths करिए, क्योंकि maths में आप लोग जानते हैं, सबसे ज़्यादा सोचने की ability लगती है, फिर उसके बाद आप break ले लिजिए, क्योंकि maths दिन का time होता है, हम थोड़ा exhausted feel करते हैं, थोड़ी से नीन, नीन सी लगती है, तो इसलिए सोबह जल्दी उठे वे होते हैं, थोड़ा सा break ले लिजिए, जो आप करना चाहें, वो करना चाहें, कुछ भी करना चाहें, ठीक है, उसके बाद आप physics प्रैक्टिस करिए, क्योंकि physics जो होती है, वो जे ही means में normal level के आती है, moderate, ना easy, ना hard, लेकिन सबसे ज़्यादा इसी में competition रहता है, क्योंकि ये percentile आपकी बिगाड भी सकती है, और सुधार भी सकती है, इसमें कम नंबर पे भी काफी अच्छी percentile आला जाती है, जैसे अगर आप 40 to 50 marks लाते हैं, तो भी आपकी 94 to 95 percentile आला जाएगी physics में, only talking about physics, जबकि बाखी subject में ऐसा नहीं होता, अब ये हो गया, physics आपके हो गया, दो गंटे तक कर लीजिए इसको दो डाई गंटे तक, उसके बाद आप formally revise करिए, या फिर important points आपने पूरे डे में कहीं पर mark करे हो, और उसके बाद, उसके बाद आप next day की planning करिए, अगले दिन आप क्या करेंगे, और उस plan के साथ ही, उस plan की हिसाब से ही आपको काम करना है भी ना planning के को बहुत ज़्यादा effect करा है, बहुत से लोग depression में भी जाते हैं, पर हमें ये सब avoid करने के लिए हमारी नीम सही होना जरूरी है, ठीक है, तो seven hours की sleep होना जरूरी है, चलिए फिर ये तो बढ़िया है, ये सब आप time table अपने साथ से बना लीजे या जो हमने लिया है वो follow कीज कर चुके हैं, जिस state से आप लोग अभी गुजर रहे हैं, और हम लोगों के experience share करने से आप लोगों को beneficial होगा, तो चलिए मैं last में आप लोगों को ये ही बताना चाहूँगा, कि अपनी पढ़ाई बिल्कुल continue रखिए और आपको बिल्कुल results मिलेंगे, ठीक है, time table follow कीजी, और अब हम आपसे इजाज़त लेते हैं, बने रही है हमारे साथ, like कीजिए, subscribe कीजिए और comment भी कर सकते हैं, अगर आपको लगता है हमें कुछ improvement करना चाहिए, या हमें कुछ और add करना चाहिए, वो आप comment section में जरूर लिखिए, thank you